फ्रेंड्स, I am Mankit. स्वागत है आपका अपने YouTube channel mankit72 a way to success पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नई अपडेट आती है मैं आपको जानकारी जरूर देता हूं। तो देखिए, Haryana CET केस को लेकर आज अपडेट है, किस समय सुनवाई होगी, किस समय सारी चीज़ें होंगी, उसके रिगार्डिंग छप्पन सत्तावन का क्या रह सकता है, पाँच अंक का मामला जो आज सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है उसके बारे में, और टीजीटी ज्वाइनिंग के लिए भाई सब कुछ रेडी है आपका, ठीक है। अब जस्ट इंतज़ार है कि बस ज्वाइनिंग किस समय करवा दी जाए, क्योंकि मामला जितना कॉम्प्लेक्स दिख रहा था पहले, अब जो है एक ही चीज़ है कि जल्दी से जल्दी इन भर्तियों को निपटाया जाए तो इसका बेनिफिट स्टूडेंट्स को मिलेगा, स्टूडेंट्स के फेवर में जाएंगी चीज़ें। मतलब आप लोगों की बात कहाँ होगी ज्वाइनिंग के लिए, ओके। जितने मुद्दे हो सकते हैं आज जल्दी से जल्दी निपटाए जाएंगे। अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व शेयर करें और कमेंट सेक्शन में जो आप चाहते हैं, आपका क्या व्यू है इन सब के बारे में वो ज़रूर बताएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। तो देखिए, पहले अगर हम बात करते हैं ग्रुप डी भर्तियों की, क्योंकि काफ़ी साथी पूछ रहे हैं सर इनका क्या रहेगा। तो ग्रुप डी भर्तियों का मैं आपको बता दूं साथियों, जो आपके ढाई हज़ार पोस्ट है ना बची हुई है, लगभग ढाई हज़ार के आसपास, ठीक है, वो सब कुछ डिपेंड कर रहा है पाँच नंबर पर। आज सबसे पहले सुनवाई किस पर होगी? पाँच नंबर है जो socio economic marks, socio economics criteria के मार्क्स। तो ग्रुप डी वालों का आज उम्मीद है काम सारा निपट जाएगा, और नहीं तो दूसरा बता रहा हूँ मैक्सिमम क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, ठीक है। पाँच नंबर वालों का तो आज कर ही देंगे, ये सभी को उम्मीद है, सभी को पता भी है, आज तगड़ी बहस भी होगी, ओके। और इसी का इफेक्ट ग्रुप सी पर भी पड़ेगा, क्योंकि पाँच नंबर के चक्कर में ए एल एम एस से सारी वो भर्तियाँ रोकी हुई है, उनकी पोस्ट थी ना, याद आया अभी कुछ उस साइड ध्यान नहीं जा रहा होगा। जितने रिजल्ट आए पाँच नंबर के बेस्ड पर जो कॉमन आ रहे थे ना, पाँच नंबर और विदाउट पाँच नंबर के, सिर्फ उन्हीं का रिजल्ट दिया था, बाकी सभी का रिजल्ट आ जाएगा अगर ये आज का केस निपट जाता है तो। और आपको एक और चीज़ बता दूं, अगर मैक्सिमम कोई नेक्स्ट डेट भी मिली ना, मान लो कुछ ऐसा रीज़न हुआ तो भी दो तीन दिन की मिलेगी, उससे ज़्यादा नहीं मिलती, क्योंकि उसके बाद फिर होली आ जाएगी और कई छुट्टियां हैं। तो अभी के समय, समय पर ऐसा नहीं किया जाएगा कि इतना लंबा सम-, लंबा समय दिया जाए। दूसरा ग्रुप सी भर्तियाँ, देखिए आप, आपको ये ध्यान आई मैं पहले किसकी बात कर रहा हूँ, मैं पहले उन भर्तियों की बात कर रहा हूँ जो रुकी हुई है, मतलब जिनका हाफ रिजल्ट आ चुका है, पहले मैं उनकी बात कर रहा हूँ। ढाई, ढाई हज़ार के आसपास ये, ठीक है। और इसमें भी ऐसे ही है भाई, ग्रुप सी की A L M S A technical, ठीक है, हेल्थ डिपार्टमेंट की, ये सारी वैकेंसी जिनका रिजल्ट आ चुका है, ओके। और जो इनका पेंडिंग रिजल्ट है उसके लिए पाँच नंबर वाला मामला सुलझना बहुत ज़रूरी है। अभी तो औरों की बात करेंगे, बाकी सब ये बात समझ में आई। अब इसके बाद बात करते हैं Haryana टीजीटी भर्ती। भाई टीजीटी का है ना, केस का निपटारा हो ना हो, ठीक है, केस का निपटारा हो या ना हो, लेकिन टीजीटी भर्ती के लिए परमिशन ले ली जाएगी कि क्या हम उसका रिजल्ट निकाल सकते हैं विदाउट फाइव नंबर भी, ठीक है। टीजीटी वालों के लिए तो ज्वाइनिंग के लिए भाई पूरा पूरा एफर्ट है कि चाहे कुछ भी हो, किसी भी सिचुएशन में टीजीटी वालों की ज्वाइनिंग के लिए परमिशन ले ली जाए। देखिए कौन सी परमिशन, मतलब माननीय हाई कोर्ट से, ये नहीं कि चुनाव आयोग से, वहाँ से तो पहले ही परमिशन ले चुके हैं भाई, वहाँ से तो पहले ही परमिशन ले चुके हैं, दिखा भी दूंगा वो मैं आपको। तो Haryana टीजीटी भर्ती वालों का तो भाई निपटारा कर देंगे, और अगर पाँच नंबर का भी हो गया तो फिर तो इनका सबका ही हो जाएगा, क्योंकि एक्सपीरियंस वाला रहेगा उसका कुछ ना कुछ तो इन्होंने पहले ही सोच रखा है। ओके, तो एक कॉमन वे से आराम से इनका रिजल्ट निकाला जा सकता है, नहीं तो कंप्लीट रिजल्ट भी निकाला जा सकता है। इसके लिए Haryana टीजीटी भर्ती वाले रेडी रहे। उसके बाद बात आती है पाँच नंबर वेरिफिकेशन भाई कि रीवेरिफिकेशन होगी या पाँच अंक हटेंगे। भाई ये तो ना ही तो मैं कह सकता हूँ अब, ठीक है, ना ही कोई भी। अगर कोई अभी भी माननीय हाई कोर्ट के डिसीजन से पहले कुछ कहता है तो भाई वो सरासर गलत होगा, क्योंकि माननीय हाई कोर्ट का काम है कि न्यायालय न्याय करना, ओके, और उनको चाहे उनको इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस इसका किस पर क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा। सबसे पहले उनका काम ये है कि जो किसी के साथ गलत ना हो, किसी के साथ भी गलत ना हो। अब आप सोच सकते हैं उसके हिसाब से क्या रहेगा क्या नहीं, क्या तर्क रखे जाते हैं क्या नहीं, वो एक अलग बात है। तो हो सकता है वेरिफिकेशन के लिए बोल दिया जाए, हो सकता है पाँच अंक बिल्कुल हटा दिए जाए। तो जो भी पॉसिबिलिटी होगी वो साथ की साथ आपको आज पता चल जाएगी। और सबसे मेन मुद्दा ही आज पाँच अंक का है, उसके बाद होगी भाई छप्पन सत्तावन और इनकी बात। अब भाई कुछ साथी बार बार कमेंट करते हैं छप्पन सत्तावन का क्या रहेगा, जेई की भर्ती का क्या रहेगा, तो आपको बता दूं भाई छप्पन सत्तावन का क्या रह सकता है। भाई या तो कैंसिल हो जिसके चांसेज हैं, ठीक है, छप्पन सत्तावन में सिर्फ एक ही बेस पर कि जो स्टूडेंट्स हैं वो कितने गुना बुलाए गए थे, कितने टाइम्स थे, इस बेस पर। और वो इकतालीस क्वेश्चन रिपीट वाला क्वेश्चन तो बहुत बाद में है मैटर, इकतालीस क्वेश्चन रिपीट वाला तो बहुत बाद में है, ठीक है। तो इसलिए चांसेज है कि आज इसका भी निपटारा करने की ट्राई की जाए। या तो कैंसिल करना है तो कैंसिल कर दो, ठीक है, नहीं करना है तो रिजल्ट के लिए बता दो, मतलब कुछ भी करो लेकिन फाइनल कर दो, क्योंकि अगर ये फाइनल हो जाता है तो सबसे बड़ा जो मुद्दा है ना वही ख़त्म हो जाएगा अभी के समय पर। जेई भर्ती, भाई जेई भर्ती वाले मेरे पास कहते हैं सर कट ऑफ बना दो, ये बना दो। भाई मैं आपके लिए अभी कुछ नहीं कर सकता जब तक आज या तो आपके लिए हियरिंग नहीं हो जाती, क्योंकि आपका मुद्दा ही अलग है भाई।
आपकी भर्ती में बहुत सारी चीज़ें गलत हुई है, बहुत सारी चीज़ें गलत हुई है, मैं भी मानता हूँ सीधा सीधा, ठीक है। उसके बाद E S M D S M वाला मुद्दा, भाई इस पर थोड़ा सा मुझे मुश्किल लग रहा है कि इस पर ज़्यादा ध्यान जाएगा, क्योंकि आज इनके पास और केस बहुत है और केसों को निपटाने के चक्कर में है ये, तो मुझे चांसेस कम लग रहा है, लेकिन हो जाता है तो द बेस्ट है, अगर ये हो जाता है तो द बेस्ट है, ठीक है। जेई वालों के लिए बता रहा हूँ, थोड़ी मुश्किल आ सकती है, जेई वालों के लिए मुश्किल इसलिए आ सकती है, उस भर्ती में अनियमितता है, मतलब उसके एग्जाम में, ओके। जो रोल नंबर बुलाए गए थे, जैसे बुलाए गए थे, जो उन्होंने सुबह भी बुलाए हैं, रात को बुलाए, वो मैटर सही नहीं है। अब उसके बाद देखिए भाई, ये थर्ड पार्टी की तरफ से अर्जेंट में लगा है, ठीक है, आज ही। डायरी नंबर ये रहा, कैटेगरी नंबर, पार्टी नेम, सब कुछ किसने कर रख, ओके, ये अर्जेंट में लगा है। उसके बाद ये आपका जो पाँच नंबर है, छप सॉरी, ये आपका जो पाँच नंबर वाला और छप्पन स्थान वाला, ये है छप्पन स्थान वाला सबसे मेन केस आपका, ठीक है। उन्नीस मार्च ऑर्डिनरी में है, नहीं ये पाँच नंबर वाला भाई, अर्पित गहलावत वाला है ना, पाँच नंबर वाला है ये, ओके। तो ऑर्डिनरी में है और कोर्ट रूम नंबर सत्रह में टू सेवेंटी सेवन, ये पता चल गया, ये फाइव अंक वाला है, अर्पित गहलावत का है ना ये, वही है। और दूसरा है आप, एक केस आपका ये टू सेवेंटी सेवन पर है, दूसरा केस है आपका टू नाइन्टी फाइव पर, ठीक है, दूसरा आपका टू नाइन्टी फाइव पर है। तो ये दोनों केस आपके हैं, इनकी सारी अपडेट आपको समय समय पर हमारे टेलीग्राम ग्रुप mankit72 पर दे दी जाएगी, mankit72 इस ग्रुप पर दे दी जाएगी। तो चे-, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, वहाँ सारी अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहेगी। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। Telegram group mankit72 join करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें mankit72 और बेल आइकन प्रेस करें। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।